साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल HADA VETS CLUB में। आपकी भैंस के भी फैट कम आते हैं, आप भी SNF बढ़ाना चाहते हैं तब आपको पशु को कुछ भी खिलाने की जरूरत नहीं है। आप जो नॉर्मल चारा खिला रहे बस वह खिलाइए, लेकिन एक रहस्य छुपा है। आप जिस बाल्टी में दूध निकालते हैं उस बाल्टी में फैट बढ़ाने का बहुत बड़ा रहस्य छुपा हुआ है। अब आप वहीं से फैट बढ़ा सकते हैं और वहीं से फैट घटा भी सकते हैं। अब आप ऐसा जादू करेंगे कि आप जब दूध निकाल रहे हो उस दूध की बाल्टी में ऐसा कुछ होगा थोड़ी देर बाद कि अपने आप फैट बढ़ने लग जाएंगे। एक ऐसा रहस्य छुपा हुआ है जो वीडियो में आपको आगे बताने वाला हूँ। तो यदि आप भी अपने पशु के फैट बढ़ाना चाहते हैं, SNF बढ़ाना चाहते हैं, आपके फैट कम आ रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को अंत तक जरूर देख लीजिए। अगर आपने स्किप करके वीडियो देखा तो आपके समझ में नहीं आएगा और आपके पशुओं का, आपकी भैंस का फैट बिल्कुल नहीं बढ़ेगा। तो साथियों चैनल पर यदि पहली पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो देखने के बाद अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। तो साथियों आइए वीडियो शुरू करते हैं। साथियों होता है कि आप पशु मालिक बहुत ज़्यादा खिलाते हैं, अपनी गाय को खिलाते हैं, अपनी भैंस को खिलाते हैं, बहुत ज़्यादातर खिलाते हैं, खल दलिया वगैरह बहुत सारा कुछ खिलाते हैं, लेकिन फिर वह जब दूध ना अपने मार्केट जाते हैं या बाजार जाते हैं, जब वहाँ पर वह मशीन SNF निकालती है, जब वह मशीन उसका फैट निकालती है तो पशु मालिक को नुकसान होता है, क्योंकि उसके फैट बहुत कम होता है और दूध की कीमत निर्भर करती है उसके फैट के ऊपर। जितने अच्छे फैट आएंगे उतना महंगा उसका दूध जाएगा। यदि आप अपनी भैंस का दूध यदि तीस रुपये लीटर जा रहा है तो आपको घाटा पड़ रहा है। यदि वही दूध साठ रुपये लीटर, सत्तर रुपये लीटर या अस्सी रुपये लीटर यदि बिकेगा आपका दूध तो पशु मालिक को बहुत ज़्यादा मुनाफा होता है। तो इसीलिए पशु मालिक बहुत ज़्यादा घाटा खा के अपना दूध बेच देते हैं, क्योंकि उनको फैट बढ़ाना आता ही नहीं है, उनको दूध निकालना ही नहीं आता है। तो यहाँ पर बात दूध निकालने की नहीं, ऐसा एक राज है कि जिस राज को आज मैं आपके सामने ओपन करने वाला हूँ। तो आप वीडियो को लाइक बहुत कम करते हैं, वीडियो को लाइक जरूर करें। तो साथियों बात शुरू होती है खाने पीने से। हाँ, आप उसको अच्छा खिलाएं पिलाएं, दिन में उसको पानी भी अच्छा पिलाएं, उसके साथ साथ उसको हरा चारा भी डालना हमें ज़रूरी है, सूखा चारा भी देना हमें ज़रूरी, खल देना भी ज़रूरी है, दलिया देना भी ज़रूरी है। ये सारी चीज़ें हमें अपने पशु को देना बेहद ज़रूरी। ऐसा नहीं कि पशु केवल सूखे खूंटे पे बंधा है, आप गए दूध की बाल्टी लेकर गए और दूध निकालने बैठ गए और बोल रहे हैं हमारे तो फैट ही नहीं बढ़ रहे हैं, तो ऐसा कभी भी नहीं हो सकता है। पशु को भरपेट मात्रा में भोजन मिलना चाहिए, संतुलित आहार मिलना चाहिए, उसके बाद ही हमारा यह वाला फार्मूला काम करता है। कौन सा, जो मैं आगे दो मिनट के अंदर अंदर आपको सारा कुछ बताने वाला हूँ। तो साथियों हम जब भी क्या करते हैं, सुबह या शाम को हम पशु को दूध धोते हैं, यानी दूध निकालते हैं। जब हम दूध निकालने जाते हैं, जैसे हम जाते हैं पशु का बछड़ा जो कटला कटला उसको छोड़ देते हैं, उसको हम दूध पिलाने लगते हैं। जब वो थोड़ी देर दूध पीता है, जब पशु पवास जाता है, यानी जब पाना उतार देता है, जब दूध उतार देता है, उसके बाद हम क्या करते हैं, उस बछड़े को लेकर बांध देते हैं।
और पशु का दूध निकालने लगते हैं। पशु का दूध निकाल लेते हैं, हमें जितना निकालना उतना निकाल लेते हैं। उसके बाद बछड़े के लिए हम थोड़ा दूध बचा के छोड़ देते हैं ताकि बछड़ा हमारा बाद में भी दूध पी सके। यह प्रणाली बहुत पुरानी और बहुत पुरानी प्रथा हमारे देश में चल रही है। कई पशु मालिक यही करते हैं कि वह पहले थोड़े बछड़े को दूध पिलाते हैं, बाद में फिर उस बछड़े को दूध पिलाते हैं और बीच का दूध सारा पशु मालिक निकाल के घर पे या डेयरी पे जाके नाप देते हैं, उसका ऐसा नहीं निकालते हैं। तो आपको अब ऐसा नहीं करना है। तो फिर कैसा करना है? आपको शुरू अवस्था में बछड़े को दूध भरपूर मात्रा में पिला देना है। क्या करना है? शुरू ही शुरू जैसे आपने बछड़े को छोड़ा, पशु नहीं पवासा, उसके पहले वो जितना दूध पीता है उसको पिला दे, या पवासने के बाद भी यदि वह थोड़ा बहुत दूध ज़्यादा पीता है, जितना उसको आप बाद में छोड़ रहे पिलाने के लिए, ऐसा दूध आप उसको पहले ही पिला दे। ये सबसे अच्छा फार्मूला। आप उसको पहले ही पिला दो और बाद का जितना भी दूध बचता है, यानी बछड़े को पिलाने के बाद जितना भी दूध बचता है वह सारा दूध आपको निकालना है। आपको बिल्कुल भी पशु के अडर में दो बूंद भी दूध नहीं छोड़ना है, क्योंकि SNF निर्भर करता है लास्ट वाले दूध में। और लोग क्या सोचते हैं कि अरे पहले पहले वाला दूध मजबूत रहता है, जो पहले दूध आके इकट्ठा हो गया थनों में वो हार्ड हो गया, उसका SNF अच्छा आएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप पहले वाला हल्का दूध आता है वो बछड़े को पिला दे, बाद में बछड़े को बिल्कुल भी दूध नहीं पिलाना है। पहले पिला दिया, एक ही बार में दूध पिलाए बछड़े को, बाद में सारा दूध आप निकाल के SNF जाके डेयरी पे जाके नापे और एक दिन आप ऐसा करके देखिए, आपको पता चल जाएगा कि वाकई में कितना सटीक रहस्य छुपा हुआ था इसमें। यह कई जो पुराने लोग हैं उनको पता है, लेकिन जो नए नए लोग हैं उनको बिल्कुल भी पता नहीं। वह जाते हैं बछड़े को दूध पिलाते हैं, फिर दूध निकाल लेते हैं, फिर बाद में फिर बछड़ा घंटा दो दो घंटे तक दूध पीता रहता है। पशु मालिक उस बछड़े को दूध बांधते ही नहीं है, यानी छोड़ दिया बस घंटे दो घंटे बाद बछड़ा जब पशु उसके मन से दूध पिलाना बंद कर देगा तब पशु मालिक उस बछड़े को बांधते हैं। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, पहले ही दूध पिला दे उसको जितना दूध पिलाना है, बाद में सारा दूध निकाल के बछड़े को उसी जगह बांध दे, बाद में हमें बिल्कुल भी दूध नहीं पिलाना है। और फिर आप देखिए अपने पशु का ऐसा नहीं धीरे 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 बढ़ने लगेगा और आप देखेंगे एकदम रहस्य होगा, आपका पशु का फैट धीरे धीरे बढ़ जाएगा। तो साथियों फार्मूला अच्छा लगा हो तो आप जरूर ट्राई करना और लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।